चीनी कम्युनिस्ट पार्टी तिब्बत के सीमावर्ती क्षेत्र में गांवों का निर्माण कर रही है, विवादित क्षेत्र का दावा करने के लिए और भारत के साथ युद्ध में अपनी सेना को एक बड़ा फायदा देने के लिए। China Uncensored में आपका स्वागत है। मैं क्रिस चैपल हूं। यह एपिसोड सर्फशार्क द्वारा प्रायोजित है। जब भी आप ऑनलाइन जाते हैं, यदि आप अपनी पहचान की रक्षा करना चाहते हैं तो आपको सर्फशार्क जैसे वीपीएन का उपयोग करना चाहिए। पिछले हफ्ते चीनी कम्युनिस्ट पार्टी ने तिब्बत की शांतिपूर्ण मुक्ति की सत्तरवीं वर्षगांठ मनाई और कम्युनिस्ट पार्टी भी इस वर्षगांठ का उपयोग भारत और भूटान के खिलाफ अपने क्षेत्रीय दावों को आगे बढ़ाने के लिए कर रही है। समारोह के दौरान चीनी कम्युनिस्ट पार्टी ने तिब्बती सीमा के महत्व पर जोर दिया और उन्होंने विशेष रूप से कहा कि ये भारत के साथ सीमा संघर्ष के कारण था। अब ये सिर्फ ग्लोबल टाइम्स नहीं कह रहा है कि पार्टी सीमा निर्माण का विस्तार करेगी। चीनी नेता शी जिनपिंग ने पिछले महीने तिब्बत की यात्रा के दौरान खुद ये बात कही थी। उसके बाद वह सभी खुश तिब्बती नृत्य देख रहे थे। देखो, देखिए वे तिब्बती कम्युनिस्ट शासन में कितने खुश हैं। वास्तव में ये प्रदर्शित करने के लिए कि सीमा निर्माण पार्टी के लिए कितना महत्वपूर्ण है, शी जिनपिंग केवल तिब्बत की राजधानी ल्हासा नहीं गए, उन्होंने दक्षिण पूर्वी तिब्बत के एक अन्य शहर निंगची का भी दौरा किया। ये शहर वास्तविक नियंत्रण रेखा के करीब है। भारत और चीन के बीच की सीमा भारतीय राज्य अरुणाचल प्रदेश के साथ। चीन उस क्षेत्र के एक बड़े हिस्से पर अपना दावा करता है। इस साल की शुरुआत में चीनी शासन ने 300 मिलियन डॉलर से अधिक की लागत से निंगची के लिए एक रणनीतिक राजमार्ग का निर्माण किया। राजमार्ग पीपुल्स लिबरेशन आर्मी को वास्तविक नियंत्रण रेखा पर सैनिकों और सैन्य उपकरणों को तेजी से जुटाने की अनुमति देगा। चीनी लोगों को यह बताने का एक तरीका यह भी है कि सीमा निर्माण के बारे में पार्टी गंभीर है, वे उस पर कितना पैसा फेंक रहे हैं। चीनी अधिकारियों के अनुसार तिब्बत में 21 सीमावर्ती काउंटी सभी केंद्रीय और राष्ट्रीय स्तर के सरकारी विभागों से सहायता प्राप्त कर रहे हैं और कम्युनिस्ट पार्टी को अपने सीमा विवाद में भारत पर एक और फायदा है, लोगों को सीमावर्ती क्षेत्रों में स्थानांतरित करने की क्षमता। इस विदेश नीति लेख के अनुसार चीन हिमालय में तिब्बतियों को अपने साम्राज्य के एजेंट के रूप में उपयोग कर रहा है। चीनी अधिकारियों के अनुसार पिछले कुछ वर्षों में तिब्बत में सीमावर्ती क्षेत्रों की जनसंख्या में 10% की वृद्धि हुई है। वर्षों से चीनी कम्युनिस्ट पार्टी तिब्बती चरवाहों को जबरन बसा रही है। उन्हें तिब्बत में अधिक केंद्रीकृत शहरों और कस्बों में रहने के लिए अपनी खानाबदोश जीवन शैली को छोड़ना पड़ा। जब लोग हर समय इधर उधर नहीं घूम रहे हों तो उन्हें नियंत्रित करना आसान हो जाता है। लेकिन अब पार्टी तिब्बतियों को शहरों की बजाय सीमावर्ती इलाकों में ले जाकर अपनी नीति फिर से बदल रही है और इन सुदूर सीमावर्ती गांवों के तिब्बती निवासियों को खुश होना चाहिए।
क्योंकि वे चीन के पवित्र क्षेत्र की रक्षा कर रहे हैं। इसलिए चीन तिब्बत सीमा पर स्थायी गांवों का निर्माण कर रहा है, सिर्फ इसलिए नहीं कि वे तिब्बतियों का इस्तेमाल कम्युनिस्ट पार्टी के क्षेत्रीय दावों को मजबूत करने के लिए कर रहे हैं, या इसलिए कि पार्टी राजमार्गों जैसे बुनियादी ढांचे का भी निर्माण कर रही है, जो भारत के साथ विवादित सीमाओं पर अपनी सेना को तेजी से स्थानांतरित कर सकते हैं। लेकिन इसलिए भी कि कुछ मामलों में चीनी शासन जानबूझकर किसी दूसरे देश के क्षेत्र में सीमा पार इन बस्तियों का निर्माण कर रहा है। ब्रेक के बाद और अधिक वापसी पर स्वागत है। इसलिए चीनी कम्युनिस्ट पार्टी भारत के साथ क्षेत्रीय विवादों को जीतने में मदद करने के लिए सीमावर्ती गांवों और बुनियादी ढांचे का निर्माण कर रही है। लेकिन चीन के भूटान जैसे अन्य देशों के साथ भी क्षेत्रीय विवाद है। भूटान भारत से बहुत कमजोर है और इसलिए चीनी शासन भूटान को और अधिक कठिन बना रहा है। वास्तव में चीनी कम्युनिस्ट पार्टी ने सचमुच भूटान में पूरे गांवों का निर्माण किया है। ये सलामी स्लाइसिंग करने की रणनीति का हिस्सा है जिसे पार्टी ने दक्षिण चीन सागर में भी धीरे धीरे उस क्षेत्र पर कब्जा करने के लिए इस्तेमाल किया है। 2015 में चीनी शासन ने भूटान में एक तिब्बती गांव का निर्माण शुरू किया। ये उत्तरी भूटान के एक क्षेत्र में है जिस पर चीन ने प्राचीन काल से दावा किया है, 1980 के दशक में। ठीक है, 1980 का दशक है जब चीन ने उस क्षेत्र पर दावा करना शुरू किया। वे अपने दावों को ऐतिहासिक दस्तावेजों पर आधारित कर रहे हैं जो दिखाते हैं कि किंग राजवंश के दौरान तिब्बती मठों को उस क्षेत्र में चराई का अधिकार था। शेष विश्व उस क्षेत्र को भूटान के हिस्से के रूप में मान्यता देता है और केवल छह वर्षों में कम्युनिस्ट पार्टी ने सिर्फ भूटान में एक गांव नहीं बनाया है, उन्होंने तीन गांव बनाए हैं। नई सड़कों के साथ एक छोटा हाइड्रो पावर स्टेशन, दो कम्युनिस्ट पार्टी प्रशासनिक केंद्र, एक कम्युनिकेशन बेस, एक डिजास्टर रिलीफ वेयरहाउस, पांच सैन्य या पुलिस चौकी और जो एक प्रमुख सिग्नल टावर, एक सैटेलाइट स्टेशन, एक सैन्य बेस और छह सुरक्षा स्थलों और चौकियां तक। इसलिए चीन तिब्बत सीमा पर स्थायी गांवों का निर्माण कर रहा है, सिर्फ इसलिए नहीं कि वे तिब्बतियों का इस्तेमाल कम्युनिस्ट पार्टी के क्षेत्रीय दावों को मजबूत करने के लिए कर रहे हैं, या इसलिए कि पार्टी राजमार्गों जैसे बुनियादी ढांचे का भी निर्माण कर रही है जो भारत के साथ विवादित सीमाओं पर अपनी सेना को तेजी से स्थानांतरित कर सकते हैं। लेकिन इसलिए भी कि कुछ मामलों में चीनी शासन जानबूझकर किसी दूसरे देश के क्षेत्र में सीमा पार इन बस्तियों का निर्माण कर रहा है। ब्रेक के बाद और अधिक वापसी पर स्वागत है। इसलिए चीनी कम्युनिस्ट पार्टी भारत के साथ क्षेत्रीय विवादों को जीतने में मदद करने के लिए सीमावर्ती गांवों और बुनियादी ढांचे का निर्माण कर रही है। लेकिन चीन के भूटान जैसे अन्य देशों के साथ भी क्षेत्रीय विवाद है। भूटान भारत से बहुत कमजोर है और इसलिए चीनी शासन भूटान को और अधिक कठिन बना रहा है। वास्तव में चीनी कम्युनिस्ट पार्टी ने सचमुच भूटान में पूरे गांवों का निर्माण किया है। ये सलामी स्लाइसिंग करने की रणनीति का हिस्सा है जिसे पार्टी ने दक्षिण चीन सागर में भी धीरे धीरे उस क्षेत्र पर कब्जा करने के लिए इस्तेमाल किया है। 2015 में चीनी शासन ने भूटान में एक तिब्बती गांव का निर्माण शुरू किया। ये उत्तरी भूटान के एक क्षेत्र में है जिस पर चीन ने प्राचीन काल से दावा किया है, 1980 के दशक में। ठीक है, 1980 का दशक है जब चीन ने उस क्षेत्र पर दावा करना शुरू किया। वे अपने दावों को ऐतिहासिक दस्तावेजों पर आधारित कर रहे हैं जो दिखाते हैं कि किंग राजवंश के दौरान तिब्बती मठों को उस क्षेत्र में चराई का अधिकार था। शेष विश्व उस क्षेत्र को भूटान के हिस्से के रूप में मान्यता देता है और केवल छह वर्षों में कम्युनिस्ट पार्टी ने सिर्फ भूटान में एक गांव नहीं बनाया है, उन्होंने तीन गांव बनाए हैं। नई सड़कों के साथ एक छोटा हाइड्रो पावर स्टेशन, दो कम्युनिस्ट पार्टी प्रशासनिक केंद्र, एक कम्युनिकेशन बेस, एक डिजास्टर रिलीफ वेयरहाउस, पांच सैन्य या पुलिस चौकी और जो एक प्रमुख सिग्नल टावर, एक सैटेलाइट स्टेशन, एक सैन्य बेस और छह सुरक्षा स्थलों और चौकियां तक। लेकिन भारत भूटान सीमा विवाद में दूसरे तरीके से शामिल है। आप देखिए, चीनी कम्युनिस्ट पार्टी वास्तव में वह भूमि नहीं चाहती जो उसने उत्तरी भूटान में ली है। इसके बजाय पार्टी पश्चिमी भूटान में भूमि के लिए भूटान को इसका व्यापार करना चाहती है, जो भारत के साथ सीमा के करीब है। इसका उद्देश्य भूटानी सरकार को उस क्षेत्र को सौंपने के लिए मजबूर करना है जिसे चीन भूटान में कहीं और चाहता है, ताकि बीजिंग को नई दिल्ली के साथ अपने संघर्ष में सैन्य लाभ मिल सके। चीनी शासन जिस क्षेत्र को चाहता है वह रणनीतिक रूप से महत्वपूर्ण है। यह भारत के भौगोलिक कमजोर बिंदु से केवल 62 मील दूर है। 14 मील चौड़ा सिलीगुड़ी कॉरिडोर जो भारत को उसके पूर्वोत्तर क्षेत्रों से जोड़ता है। भारत के साथ सीमा युद्ध होने पर एक बहुत ही आसान स्थान। वर्षों से भूटान ने उस क्षेत्र को छोड़ने का विरोध किया है। यह भारत के साथ सहयोगी है और रक्षा के लिए भारतीय सेना पर निर्भर है और भारत को इससे बहुत बड़ी समस्या होगी, इसलिए भूटान के ऐसा करने की संभावना नहीं है। यही कारण है कि चीनी शासन भूटान के क्षेत्र में सीधे बसने के अतिरिक्त दबाव का उपयोग कर रहा है। एक और कारण यह है कि ये इन तिब्बती सीमावर्ती गांवों के निवासियों का उपयोग सीमावर्ती इलाकों में सीमा पुलिस और पीएलए के साथ गश्त करने के लिए कर रहा है, जो विवादित सीमा क्षेत्रों में चीन की सेना का विस्तार करता है। ये सिर्फ भूटान की सीमा के कुछ गांवों में नहीं हो रहा है, ये पूरे तिब्बत में 2017 से अब तक सीमा के अंदर बने 600 से अधिक गांवों में हो रहा है। आधिकारिक बयानबाजी के लिए उनके निवासियों को हर गांव को एक किला और हर घर को एक चौकी बनाने की आवश्यकता होती है और अपने निवासियों को ये बिना वर्दी के सैनिक ही कहते हैं। उनका प्राथमिक कार्य चीन की सीमाओं की रक्षा करना है और ये सिर्फ बयानबाजी नहीं है। निवासियों को सादे कपड़ों में सुरक्षा टीमों में संगठित किया जाता है जो सीमाओं पर गश्त करते हैं, निर्वासन में भागने की कोशिश कर रहे अन्य तिब्बतियों की जांच करते हैं और अभी ये समाप्त नहीं हुआ है। प्रत्येक सीमावर्ती गांव के ग्रामीणों को ई संयुक्त रक्षा दल बनाने के लिए सीमा पुलिस और पीएलए इकाइयों के साथ सेना में शामिल होना पड़ता है, जिसमें ग्रामीण वर्दीधारी सुरक्षा बल और पार्टी के प्रतिनिधि शामिल होते हैं। इसलिए चीनी कम्युनिस्ट पार्टी के लिए जमीनी स्तर पर रणनीतिक लाभों को देखते हुए इसमें कोई आश्चर्य की बात नहीं है कि वे अधिक सीमावर्ती गांवों के निर्माण में तेजी लाने की योजना बना रहे हैं। विवादित क्षेत्रों में गांव चीनी कम्युनिस्ट पार्टी को एक बड़ी सैन्य उपस्थिति देते हैं। वे पार्टी को भूटान जैसे कमजोर पड़ोसियों को डराने और सीधे अपने क्षेत्र में बसने की अनुमति देते हैं और पार्टी को भारत जैसे कठिन पड़ोसियों के खिलाफ अंततः उपयोग करने के लिए मूल्यवान अनुभव प्राप्त होता है। बड़ा सवाल यह है कि क्या इससे भारत के साथ युद्ध हो सकता है? ये इस बात पर निर्भर करता है कि भारत क्या करता है जब चीनी शासन वास्तविक नियंत्रण रेखा के पार इन सीमावर्ती गांवों का निर्माण शुरू करता है। यदि भारत जवाब नहीं देता है तो चीनी शासन दक्षिण चीन सागर की तरह ही जोर लगाता रहेगा। और इस एपिसोड को सर्फशार्क ने प्रायोजित किया है। जब आप ऑनलाइन जाते हैं, विशेष रूप से चीन में, आपको अपनी पहचान की सुरक्षा के लिए सर्फशार्क जैसे वीपीएन का उपयोग करने की आवश्यकता होती है। हर बार जब आप इंटरनेट पर जाते हैं तो सरकारें और आपका इंटरनेट सेवा प्रदाता आपके द्वारा किए जाने वाले हर काम को देख सकता है। और मुझे लगता है कि चीन की सेना के पास पहले से ही पर्याप्त जासूसी चौकियां हैं। इसलिए जब भी आप ऑनलाइन जाते हैं, खासकर यदि आप कभी भी सार्वजनिक वाईफाई का उपयोग करते हैं, तो आपको वास्तव में अपनी सुरक्षा के लिए सर्फशार्क का उपयोग करना चाहिए। सर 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 कस का क चाव चा क क कहीं क क साथ ही आप असीमित संख्या में उपकरणों में एक सर्फशार्क अकाउंट का उपयोग कर सकते हैं। इसलिए यदि आपको एक वीपीएन की आवश्यकता है और मेरा विश्वास करो जो आप करते हैं, सर्फशार्क का उपयोग करें। Surfshark dot com slash uncensored पर जाएं और उनके विशेष सौदे को प्राप्त करने के लिए बिना सेंसर किए कोड का उपयोग करें, जिसमें थ्री अतिरिक्त महीने मुफ्त में शामिल है। नीचे दिए गए लिंक पर क्लिक करें। एक बार फिर मैं क्रिस चैपल हूं। China Uncensored देखने के लिए धन्यवाद।